एक साहुकार था जो भगवान शिव का अनन्य भाक्त था। उसके पास धन धान्य किसी भी चीज की कमी नहीं थी। लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना को लेकर रोज शिवजी के मंदिर जाकर दीपक जलाता था। उसके इस भक्तिभाग को देखकर एक दिन म माता पार्वती ने शिवजी से कहा कि प्रभू ये साहुकार आपका अनन्य भाक्त है। इसको किसी बात का कश्ट है तो आपको उसे अवश्य दूर करना चाहिए। शिवजी बोले कि है पार्वती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है। यह इसी से दुखी रहता है। मात केवल 12 वर्ष की आयू तक ही जीवित रहेगा। ये सुनने के बाद भी माता पार्वती ने कहा कि ये प्रभू आपको इस साहुकार को पुत्र का वर देना ही हुगा अन्यथा भग क्यों आपकी सेवा पूचा करेंगे। माता के बार-बार कहने से बुलेनात ने साहुकार क पुत्र का वर्दान दिया। लेकिन ये भी कहा कि वल केवल 12 वर्ष तक ही जीवित रहेगा। पुत्र की केवल 12 वर्ष की ही आयू सीमा। साहुकार ये सारी बाते सुन रहा था इसलिए उसे न तो खुशी हुई और नहीं दुख। वह पहले की ही तरह बुलेनात की पूज अर्चना करता रहा। उधर सेधानी गर्भवती हुई और नवे महीने उसे सुन्दर से बालक की प्राप्ती हुई। परिवार में खूब हर शोलास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले ही की तरह रहा और उसने बालक की 12 वर्ष की आयूं का जिक्र किसी से भी नहीं किया। ज इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बुलाया और कहा कि इसे काशी करने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस भी स्थान पर रुखना वहां यग्य करते और ब्राह्मनों को भुजन कराते हुए आगे बढ़ना। वो भी इसी तरह करते हुए जा रहे थी कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह था, जिससे उसका विवाह हुना था वह एक आख सिकाना था, तो उसके पिता ने जब अती सुन्दर साहुकार के बेटे को देखा तो उनके मन में आया कि क्यों न इसे ही घुडी पर बिठा कर शादी की सारे कार्य संपन करा लिये जाएं, तो उन लेकिन जिस राजकुमार के साथ भेजेंगी वह तो ही कांख का काना है, इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया, उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुन्री पर यह लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया, तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बाराक की साथ विदा नहीं किया। बाराक वापस लौट गई। उधर मामा और भांजी काशी जी पहुच गए थे। एक दिन जब मामा ने यग्य रचा रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के फ्रान निकल चुके थे। वह बहुत परेशान हुए लेकिन सोचा कि अभी रोना पीखना मचाया तो ब्रहमन चले जाएंगे और यग्य का कार्या अधूरा रह जाएगा। जब यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीखना शुरू किया। उसी समय शिप पार पार्वती उधर से जा रहे थी तो माता पार्वती ने शिप जी से पूछा ही प्रभी ये कौन रो रहा है। तब ही उन्हें पता चलता है कि यह तो भूलेनाथ के आर्शिवात से जन्मा साहुकार का पुत्र है। तब माता पार्वती कहती है कि यह स्वामी इसे जीवित कर अन्यथा रोते रोते इसके माता पिता के प्रान निकल जाएंगे। तब भुलिनाथ ने कहा कि ये पार्वती इसकी आयू इतनी ही थी सो वह भोग चुका। लेकिन मा के बार-बार आग्रा करने पर भुलिनाथ ने उसे जीवित कर दिया। लड़का और नमः शिवाय करते ग बहुत सारे धन धाने के साथ विदा किया। उधर साहुकार और उसकी पत्नी छट पर बैठे थे। उन्होंने ये प्रण कर रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुषल न लोटा तो वह छट सी कूट कर अपने प्रान त्याग देंगे। तब ही लड़के के मामा ने आकर पूर्वक कहा तब तो दोनों को विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बेटे बहु का स्वागत किया। उसी रात साहुकार को स्वपने शिवजी ने दर्शन दिया और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसंद हुआ। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस कथा को करेगा या सुनेगा उसके समस्क दूखा दूर हो जाएंगे और मनुवान्चित सभी कामलाओं की पूर्थी होगी।